गाइस आज का वीडियो पीओडीओ का सी अठारह एक हज़ार we three speaker के बारे में और आप लोग स्पीकर देख सकते हैं। इससे पहले आप लोग स्पीकर जानते होंगे जो कि we to के नाम से, लेकिन अब इसे अपडेट किया है और इसे लॉन्च किया है जो कि we three नाम से। तो आप लोग देख सकते हैं स्पीकर कुछ इसी टाइम में आपको देखने मिलेगा, जब भी आप लोग खरीदेंगे इसी टाइप आपको देखने मिलेगा ओरिजिनल। और मैं आपको इस स्पीकर के बारे में ए टू जेड जानकारी देने वाला हूँ, जैसे कि ये स्पीकर अभी के प्राइस कितना आपको पड़ेगा, साथ ही स्पीकर के लिए कौन सा कैबिनेट बेस्ट होगा, डुअल सिंगल मतलब कौन सा अच्छा रहेगा इस स्पीकर के लिए, और साथ ही इस स्पीकर को चलाने के लिए कौन सा बेस्ट नंबर होगा, एक स्पीकर दो या फिर चार स्पीकर के लिए मैं आप सबको वो भी बताने वाला हूँ बेस्ट एम्पलीफायर। तो प्लीज वीडियो लास्ट तक जो देखेगा, आपका कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। मैं हर रोज आपके सवाल देखता हूँ और उस हिसाब से ही वीडियो बनाता हूँ। और एक भाई ने सवाल किया था इस स्पीकर के बारे में, इसलिए इस वीडियो को बनाया हूँ। भाई ने और भी चीजें कहा है, मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो तो शुरू करते हैं।
तो
चलिए, जैसे आपको स्पीकर दिन मिलता है, इसका लुक डिजाइन काफी बढ़िया है और ऊपर में आपको स्पीकर की मॉडल नंबर साफ साफ दिनों मिल जाता है, जो कि सी अठारह वन थाउजेंड we three. और इससे पहले जो कि we to आता था वो अभी बंद हो चुका है, जो कि आप लोग जानते होंगे। सी अठारह एक हज़ार we to बहुत ही पॉपुलर मॉडल है और आप लोग यूज किएंगे मेरे हिसाब से। तो वो स्पीकर अभी बंद हो चुका है, अब वो आपको नहीं देखने मिलेगा।
और
जैसे आपको स्पीकर में देखने मिल जाता है जो कि सोलह सौ डैच, तो एक्चुअली आपका सोलह सौ डैच का नहीं होता है, ये आपका ई एस पार में स्पीकर आता है, आप लोग जानते होंगे।
और
पीओडो का जितना भी स्पीकर आता है सब ई एस पार में ही आता है, शायद आप लोग जानते होंगे। और इसे जब हम लोग आर एम एस पार में कन्वर्ट करते हैं तो बहुत ही इसका काम आता है वोल्टेज। तो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा इसका एक्चुअली वोल्टेज कितना आएगा आर एम एस पार।
और
और आप सभी को बताना चाहूंगा, देखिए ये स्पीकर आपका चैलेंजर सीरीज का है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और चैलेंजर सीरीज के स्पीकर कैसे होते हैं आप लोग जानते होंगे, लेकिन इसका थोड़ा सा कॉस्टली प्राइस आता है। और इसका साथ ही इसका बात करूंगा रिजल्ट बहुत ही अच्छा खासा रिजल्ट आपको सुनने मिल जाएगा। लॉन्ग थ्रो के साथ आपको बेस वाइब्रेशन सब कुछ इस स्पीकर में देखने को मिल जाएगा। तो चले जान लेते हैं कुछ डिटेल इस स्पीकर के बारे में। तो सबसे पहले बात करूंगा इसका वोल्टेज। तो वोल्टेज में आपको बताया जो कि सोलह सौ ई एस पार, और ई एस पार को जब हम लोग आर एम एस पार में कन्वर्ट करेंगे तो बहुत इसका कम वोल्टेज आएगा। तो आप लोग भी कन्वर्ट कर सकते हैं, जो कि वन पॉइंट थ्री से जो भी आपका निकलेगा वही आपका आर एम एस पार होगा। तो इस स्पीकर को जब हम लोग आर एम एस पार में कन्वर्ट करते हैं तो इसका अप्रोक्स वोल्टेज निकल के आता है जो कि बारह सौ तीस वोल्टेज। तो इसे अप्रोक्स आप लोग साढ़े बारह सौ फिर तेरह सौ वोल्टेज भी मान सकते हैं, फिर बारह सौ वोल्टेज भी मान सकते हैं, इन्हीं के अंदर आप लोग मान सकते हैं और इतना वोल्टेज ये प्रोवाइड करेगा। और आप लोग सोलह सौ हिसाब से अगर एम्पलीफायर लगाएंगे तो स्पीकर बहुत ही जल्दी कटेगा, मतलब वॉइस कॉल तुरंत ही कट हो जाएगा। तो आप लोग ऐसा गलती ना कीजिए, आप लोग डायरेक्ट इसका आर एम एस पावर को निकाल कर ही एम्पलीफायर लगाइए। तो मैं आपको एम्पलीफायर बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कीजिए। और इसका बात करूंगा इम्पेडेंस, तो इम्पेडेंस आपका एटम में काम करेगा। साथ ही इसका बात करूंगा सेंसिटिविटी स्पीकर का, तो 97 डीबी आपको सेंसिटिविटी देखने मिल जाएगा। और फ्रीक्वेंसी रेंज की बात करूंगा स्पीकर का, तो इसमें आपको 30 साल से लेकर ओनली दो सौ तक देखने मिल जाएगा। तो काफी इसमें आपको बढ़िया बेस और वाइब्रेशन आपको सुनने मिल जाएगा इस स्पीकर में।
और
स्पीकर की चेचिस टाइप की बात करूं, इसमें आपको एल्यूमिनियम देखने मिल जाएगा।
मैग्नेट टाइप की बात करूँ आपको फ्राइड में दिनों मिल जाएगा। और साथ ही मेन चीज़ की बात करूँगा स्पीकर के वॉइस कितने इंची का होता है तो देखिए इसमें आपको साढ़े चार इंची वॉइस देखने को मिल जाएगा, तो काफ़ी बढ़िया इसमें आपको बेस वाइब्रेशन आपको सुनने मिल जाएगा, मतलब ज़्यादा वॉइस दिया है। और साथ ही इसका बात करूंगा नेट वेट, तो नेट वेट इसमें आपको चौदह पॉइंट टू किलो वेट देखने को मिल जाएगा। तो बस मैंने आपको छोटा छोटा स्पीकर आप सभी को बता दिया हूँ जो कि इस स्पीकर के बारे में।
और
चलिए अब बात करूंगा इस स्पीकर को आप लोग कौन सी बेस्ट कैबिनेट में डाल सकते हैं, सिंगल या फिर डुअल, कौन सा अच्छा रहेगा, चलिए आपको वो भी बता देता हूँ। तो सबसे पहले बात करूंगा, देखिए इस स्पीकर के लिए आप लोग डुअल बेस ही लीजिए, क्योंकि डुअल बेस अच्छा रिस्पॉन्स करता है और अच्छा पंच साउंड क्वालिटी सुनने मिलेगा। लेकिन अगर आप लोग सिंगल बेस भी लाना चाहेंगे तो भी लगा सकते हैं, लेकिन सिंगल बेस कैबिनेट थोड़ा सा तगड़ा होना चाहिए और अच्छा होना चाहिए और स्पीकर साथ फिटिंग भी होना चाहिए, तो आप लोग उस तरह मतलब कैबिनेट भी ले सकते हैं। लेकिन मैं ज़्यादा रेफर करूंगा आप लोग डुअल बेस कैबिनेट ही लीजिए, बेस्ट होगा इस स्पीकर के लिए। और चले अब बात करूंगा इस स्पीकर के लिए आप लोग कौन सी एम्पलीफायर ले सकते हो और कितना वोल्टेज का होगा और बेस्ट कौन सा होगा, चलिए आपको भी बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करूंगा अगर आपको एक स्पीकर फिर दो स्पीकर के लिए एम्पलीफायर चाहिए तो आप लोग पाँच हज़ार से लेकर साढ़े पाँच हज़ार वोल्टेज का एम्पलीफायर ले सकते हैं। जैसे कि एम टी बारह जीरो एक, इस एम्पलीफायर में अगर आप लोग एक स्पीकर भी चलाना चाहेंगे जो कि एक चैनल में तो चलेगा, या फिर दो स्पीकर भी चलाना चाहेंगे एक एक चैनल पर तो भी परफेक्ट तरीके से चलेगा, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। और अगर आपको चार स्पीकर के लिए एम्पलीफायर चाहिए तो आप लोग कितना वोल्टेज का एम्पलीफायर ले सकते हैं, तो देखिए इसमें करीब आपको छः वोल्टेज का एम्पलीफायर लाना पड़ेगा। जैसे कि आप लोग दो मतलब स्पीकर एक एक चैनल पर लाकर आप लोग चला सकते हैं इस टाइप से। तो अगर आप लोग लेना चाहेंगे तो एम टी सीरीज का ही ले सकते हैं, जो कि एम टी का भी यूज कर सकते हैं, जो कि एटोन का एम टी सोलह जीरो एक इस एम्पलीफायर में सबसे बेस्ट होगा आपका चार स्पीकर चलाने का। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के साथ चला ले, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अगर आप लोग एम टी सोलह जीरो वन को लेंगे तो इसमें थोड़ा सा पावर कम बनता है, लेकिन फिर भी चला लेता है एम्पलीफायर, तो आप लोग इसे चला सकते हैं। अगर आपको कोई दूसरा एम्पलीफायर लेना चाहेंगे, जैसे कि वोल्टेज की बात करूँ तो कम से कम आपको छः वोल्टेज का एम्पलीफायर लेना पड़ेगा, तो आप लोग आहूजा का एलेक्स एलेक्स छः हज़ार एम्पलीफायर को भी यूज कर सकते हैं। फिर इसके जगह आपका उधर कोई भी ब्रांड का छः हज़ार वोल्टेज का एम्पलीफायर है तो आप लोग उससे भी यूज कर सकते हैं, आराम से चला लेगा। तो आप लोग इन सब एम्पलीफायर को ले सकते हैं दो स्पीकर या फिर चार स्पीकर के लिए। चलिए अब बात करेंगे इस स्पीकर को आप लोग अपने एरिया से कितने प्राइस में खरीद सकते हैं, चलिए इसके भी बारे में जान लेते हैं। तो बात करेंगे देखिए इस स्पीकर की प्राइस, तो अभी के टाइम में पीओडो का जितना भी स्पीकर है सभी स्पीकर की प्राइस आपको ज़्यादा ही देखने मिलेगा। तो इस स्पीकर की प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ जो कि अप्रोक्स प्राइस रहेगा, जो कि सोलह हज़ार पाँच सौ लेकर आपका आठ हज़ार पाँच सौ के बीच में आपको मिल जाएगा। तो आप लोग अपने एरिया से इस रेंज में इस स्पीकर को ले सकते हैं। और मैं आपको अप्रोक्स प्राइस बता रहा हूँ, अलग अलग एरिया में अलग अलग प्राइस होते हैं, आप लोग जानते होंगे, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा आपको प्राइस देखने को मिल ही जाएगा। तो आप लोग देख लीजिए अपने एरिया में किस तरह प्राइस चल रहा है। और चले एक चीज़ मैं आप सबको बताना चाहूँगा, जैसे कि इसका मतलब ओल्ड वर्जन सी अठारह वन थाउज़ेंड वी टू तो वो आपका पहले पंद्रह सौ में आता था एस पार में, लेकिन अब इसे अपडेट किया जो कि सोलह सौ आपको देखने मिल रहा है। तो इसमें आपको थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी के साथ साउंड सुनने को मिल जाएगा, तो आप लोग इसे ट्राई कर सकते हैं। और मैं आपको जैसे पहले भी बोल चुका हूँ वी टू मॉडल बंद हो चुका है, वो आपको नहीं देखने मिलेगा। अगर आपको देखने मिल रहा है तो पहले का स्टॉक होगा, वो अभी बंद ही हो चुका है, तो आपको न्यू स्टॉक नहीं देखने मिलेगा। तो बस वीडियो में एक कुछ आप सबको बताना था। वीडियो कैसा लगा कमेंट और लाइक करके बताइएगा। आपका कोई भी सवाल है वो भी आप लोग कमेंट कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक।